उदे राज चोदरी जी कानपूर से शीयर इवेंश माराजी आपके श्री चरणों में कोटी डन्मत प्रणाव माराश्री जिस विश्विद्याले में मैं संसारिक शिक्षा हेतु प्रयासरत हूँ वहां सभी साथी गन विरोधी सभाब के हैं क्रिप्या आप मार्क दशन करें की साथ रहते हुए भी संग दोश के प्रवाब से किस प्रकार सुरक्षित रहा जाए मारजी उर्भाजर में मालनाओं रहते हैं यद्या पी कठिन हैं परा संभव नहीं है यद्य पिकठीं है जिशे लंका में रहकर के वीवीषण जी ने भगवान की परमभक्ती के पर बहुत कठीन हैं क्के वहां सब आशुरी शुभाव के थे लंका निश्चर निकर निवाशा इहां कहां सज्जन कर पासा भुला ऐसे बाता वरण में लंका जिसे वातावरण में साधू पुरुस के से रह सकता है पर थे भी विशण के यदि हमारा लक्ष द्रड है तो हमें कोई नहीं गिरा सकता है जो रहीम उत्तम प्रकति काकरशकत कुशंग चंदन भिश्व्यापत नहीं लपटे रहत भुजंग अगर उत्तम विचार वाल है शवभाव भागवतिक हैं तो कोई बरस्ट नहीं कर सकता पर सबहाव भाभ भागवतिक नहीं है इसलिए डरने की जरुरत है अगर हम नाम जब करते रहे और द रढ रहे परिपक कि हम आपका विरोध भी नहीं करते, आपको जो मन भावेस्टों करो, लेकिन हम यह नहीं करेंगे, हम यह नहीं पिएंगे, हम यह नहीं खाएंगे, हम ऐसी बाते नहीं करेंगे, आप उनसे मित्रता करो या ना करो, वैसे कोई मित्रता नहीं करता, क्योंकि जो बात करने के लि बन गए हरी मित्र वे तो सब बात बन गए और ऐसा मित्र ही क्या जो कुपंथ मार्ग में चला दे उसे मित्र कहते हैं और जो शद आचरणों से ब्रश्ट कर दे उस शत्रू ता मित्र आज आजकल मित्रता का भाव देखा कर सत्रूता की जाती है आग लगे इसी मित्रता में जो कुमार्ग गामी प्रवत्तियों को बढ़ावा दे वैसे आपका भाव बहुत बंदनी है कि आप इस सवस्ता में शावधान रहना चाहते पर है कठिन को न कुशंग तिपाय न साई कुश कि तुम बहुत खुश नजर आ रहे हो तुम्हें पता नहीं क्या यहां चाल चली जा रही है को शेल्या जी की दाशी बनना पड़ेगा तुम्हें राम जी का राज्या विशेख हो रहा है और भरत बंदी ग्रह सेंगे पहली बार कईके जी ने जो शब्द कहा था कि घर अरे कल का समय तो आने दो जो तू मांगे की मैं दूँगी मेरे प्राण प्रिराम का राज्या विशेख फिर वो दुबारा जब पेश हुई अपने रंग में तूदास क्यों है बता ना बस मैं तो आपके शंग आई हूं दाशी बनके तो मैं आपका सदाहित चाहती हूं प बोलो ना तुम्हें शत्य को साक्षी करके कहती हूं यहां राम का राज्या विशेख हुआ महराज उनके अधीन है कोशिल्या के आप रंग चड़ने लगा और इतना रंग चड़ा दिया महराज के प्राण निकल गए प्रहु का चौदा और इसका बनवास हुआ पूरी अजवध्या महां दुख से युप्ठ हो गई कह के जी नहीं बदली कोन कुशंग ति पाय नसाई कुशंग अपना बहुत बड़ा झाल